सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। CRPF Tradesman का फाइनली रिजल्ट निकल के सामने आ चुका है। अब बहुत सारे बच्चों को में ये चीज का डाउट है कि हमारा फिजिकल जून के कौन से तारीख से स्टार्ट होना है, और सबसे बड़ी बात कि अब की बार जो हमारा CRPF Tradesman का फिजिकल होगा उसमें क्या-क्या बड़े-बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, फिजिकल में क्या-क्या होना है, और सबसे बड़ी बात कि आपका ट्रेनिंग शेड्यूल क्या रहेगा, मतलब CRPF Tradesman का ट्रेनिंग कब से स्टार्ट हो रहा है, मतलब पूरी इस भर्ती प्रक्रिया को कब तक कंप्लीट कर दिया जाएगा। इसका ही मेरे पास एक शॉर्ट नोटिस है जो आपको इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ, और ये पूरा नोटिस मेरे टेलीग्राम चैनल को प्रोवाइड हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, वहां से जाकर अपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, और ये जितना भी नोटिस है ये सारा नोटिस वहां पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं CRPF Tradesman की जो भर्ती आई हुई थी, आप सभी को पता है 2023 में भर्ती निकाली गई थी, और इस भर्ती का रिजल्ट निकालते निकालते 2024 आ गया, और 2024 में भी जो रिजल्ट निकाला गया उसमें दोस्तों मात्र कितने बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया गया, 68,982 बच्चों को सिलेक्ट किया गया है। और then दोस्तों अब जब इतने बच्चों को सिलेक्ट किया गया तो बहुत सारे बच्चों को में एक चीज का वहम है कि क्या है कि क्या सेकंड लिस्ट भी जारी हो सकती है। तो सेकंड लिस्ट के बारे में अभी कोई भी जानकारी निकल के सामने नहीं आ रही, इसलिए सेकंड लिस्ट के चक्कर में आप मत पड़ो। जिन बच्चों का नाम आया है वो फिजिकल की तैयारी में लग जाओ। अब सारे बच्चों के उनमें डाउट है कि सौरभ भैया इस भर्ती को कब तक कंप्लीट किया जाएगा, इसके बारे में एक बता दीजिए। इसके बाद मैं आपको फिजिकल की डेट के बारे में मेंशन कर देता हूं। देखिए ये भर्ती को कंप्लीट किया जाएगा, इसका एक शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है जो कि डिपार्टमेंटल नोटिस है और टेंटेटिव है, ये चेंज भी हो सकता है, बट इस भर्ती को कंप्लीट किया जाएगा। आप देख सकते हैं इस नोटिस में साफ साफ लिखा है बेसिक ट्रेनिंग, ठीक है, ये आपके दोस्तों अब ट्रेड्समैन का है, ठीक है। 1200 अप्रोक्स दोस्तों कैंडिडेट्स को, को आपका जो ट्रेनिंग स्टार्ट होगा वो कब से होगा, तो दोस्तों जनवरी 2025 को एक ट्रेनिंग सेंटर जो होगा दोस्तों आरटीसी एनएमएच। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो आपका ट्रेनिंग सेंटर होगा उसमें 900 कैंडिडेट्स को लिया जाएगा। इसमें भी दोस्तों आपका ट्रेनिंग कब से स्टार्ट हो रहा है, वही जनवरी 2025 से, और इसका जो आपका ट्रेनिंग सेंटर रहेगा वो आरटीसी पीजीएम रहेगा। तो ये सब दोस्तों शॉर्ट फॉर्म में जो आपके ट्रेनिंग सेंटर है उसकी यहाँ पे जानकारी दी गई है, और कितने कितने कैंडिडेट को इस सेंटर में आपका ट्रेनिंग कराया जाएगा उसकी भी जानकारी दी है। तो अलग अलग ट्रेड वाइज अलग अलग ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग होती है, तो पूरा इसका लिस्ट जारी यहाँ कर दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बेसिक ट्रेनिंग CRPF Tradesman का। तो जनवरी 2025 तक इस भर्ती को कंप्लीट करके आपका ट्रेनिंग भी स्टार्ट हो जाएगा। इसका भी यहाँ पे नोटिस आ चुका है, बट ये टेंटेटिव नोटिस है, ये दोस्तों चेंज भी हो सकता है, बट नोटिस तो है। तो इसका मतलब आप समझ लो कि जनवरी तक CRPF Tradesman की भर्ती को कंप्लीट करने का पूरा पूरा प्रोसेस है, और जनवरी तक ये भर्ती कंप्लीट हो जाएगी और आपका ट्रेनिंग भी स्टार्ट हो जाएगा। तो उस चीज की आपकी तैयारी में लग जाओ। अब बहुत सारे बच्चों के मन में एक चीज का डाउट है कि फिजिकल कब से स्टार्ट होगा सौरभ भैया, इसके बारे में जानकारी दीजिए। तो फिजिकल कब से स्टार्ट होगा इसके बारे में जानकारी देने से पहले एक चीज और बता दूं, बहुत सारे बच्चों को मन में डाउट है कि फिजिकल में हमारा क्या क्या होने वाला है। देखिए पीटी पीएसटी की बात करें तो आपका जो पीएसटी होगा इसमें जो आपका हाइट मांगा जाएगा 170 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट का हाइट मांगा जाएगा, और फीमेल की बात करें तो 157 सेंटीमीटर आपका हाइट मांगा जाएगा। और then दोस्तों जितने भी शेड्यूल कास्ट है, जो भी आपके एसटी कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो उनका जो हाइट मांगा जाएगा 162.5 सेंटीमीटर हाइट मांगा जाएगा। और हम लोग फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट मांगा जाएगा।
फीमेल की चेस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। चेस्ट की बात करें कितना आपका छाती मांगा जाएगा तो आप देख सकते हैं आपका 80 सेंटीमीटर का आपका चेस्ट होना चाहिए। फुलाव के बाद 5 सेंटीमीटर वो चेस्ट बढ़ जाना चाहिए। देन दोस्तों हम लोग एसटी कैंडिडेट की बात करें कि एसटी कैंडिडेट का चेस्ट कितना मांगा जाएगा तो आप देख सकते हैं नॉर्मल 76, फुलाव के बाद 5 सेंटीमीटर उनका चेस्ट बढ़ जाना चाहिए। अब फिजिकल में किन किन का रनिंग होने वाला है, क्या क्या होने वाला है, उसकी भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे देता हूँ। देखिए ये जो आपका होगा ये ट्रेड वाइज होने वाला है। अब दोस्तों आप सोच लो आपने ये सारे ट्रेड में फॉर्म अप्लाई किया है, जैसे कि दोस्तों ड्राइवर, मोटर मैकेनिक, ठीक है, गार्डनर, पेंटर, कारपेंटर, ठीक है, कोबलर, टेलर, तो ये सब का जो आपका फिजिकल होने वाला है, तो इन सब का जो फिजिकल होगा आप देख सकते हैं पांच किलोमीटर का रनिंग होगा और 24 मिनट का आपको टाइम मिलने वाला है। अगर हम लोग फीमेल की बात करें तो 1600 मीटर का रनिंग होगा, 8 मिनट 30 सेकंड का आपको टाइम मिलने वाला है फीमेल कैंडिडेट्स की। और देन दोस्तों ये सब तो अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है बिगुलर में, ये देख सकते हैं ये सारे ट्रेड में अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हो गया बिगुलर, कुक, वाटर, आपके देख सकते हैं बार्बर, ठीक है, इसके बाद वाशरमैन, वाशर वुमेन, सफाई कर्मचारी, तो ये सारे ट्रेड में 1600 मीटर का रनिंग होगा, 10 मिनट का आपको टाइम मिलने वाला है। फीमेल कैंडिडेट का भी 1600 मीटर का रनिंग होगा और 12 मिनट का टाइम मिल जाएगा। मतलब अगर आप नाच गा के वहां पे जाओगे फिजिकल देने के लिए तो आप आराम से फिजिकल क्लियर कर जाओगे, कोई भी आपको दिक्कत होगा नहीं, नाच गा के फिजिकल आप क्लियर कर सकते हो मेरे भाई, ये बहुत बड़ी चीज है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपने यहाँ पे मेसो, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन में फॉर्म अप्लाई किया है तो भी दोस्तों आपको अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा। 1600 मीटर का आपका रनिंग होगा, 9 मिनट का टाइम मिल जाएगा आराम से हंसते खेलते। और फीमेल के लिए वैकेंसी नहीं निकाली गई थी, इसलिए फीमेल की कोई भी रनिंग यहाँ पे नहीं दी गई है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं अगर आपने मेसो, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन फॉर्म अप्लाई किया है तो 800 मीटर का रनिंग होगा, 5 मिनट का टाइम मिल जाएगा। मतलब हंसते खेलते आप आराम से फिजिकल क्लियर कर जाओगे। अब दोस्तों ये आपके फिजिकल हो गए। देन दोस्तों अब आपका सबसे बड़ी बात कि फिजिकल स्टार्ट कब से होने हैं, ये चीज का सबसे बड़ा डाउट है आपके अंदर। तो देखिए फिजिकल आपके जून के सेकेंड वीक से तो स्टार्ट होने हैं, लेकिन जून के सेकेंड वीक से जो आपका फिजिकल स्टार्ट हो रहा है तो इसमें जो आंकड़ा लगाया जा रहा है कि जो डेट से फिजिकल होगा, तो दोस्तों जून के 20 तारीख से आपके फिजिकल स्टार्ट हो जाए। पूरे पूरे चांस है कि 15 तक एडमिट कार्ड आ जाएगा जून के और 20 तारीख से फिजिकल स्टार्ट हो सकते हैं। एडमिट कार्ड 15 से लेके दोस्तों 10 तारीख से लेके 15 तारीख के भीतर आ जाएगा और आपका फिजिकल 20 जून से स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। और एक टेंटेटिव डेट है, अभी तक इसके ऊपर एक फाइनल नोटिस नहीं आया, खाली जून के सेकंड वीक तक मेंशन किया गया है, बट पूरे पूरे चांस है कि जून के आपके 20 तारीख से फिजिकल स्टार्ट हो जाएंगे। एडमिट कार्ड 10 से लेकर 15 तारीख के भीतर रिलीज कर दिया जाएगा। तो ये दोस्तों आपके रहने वाले पूरे शेड्यूल और मैंने जिसकी जानकारी शॉर्ट फॉर्म में दे दी है, फिजिकल के बारे में भी आपको बता दिया। और देन दोस्तों आपके जो ट्रेनिंग शेड्यूल है वो जनवरी 2025 से आपकी ट्रेनिंग भी स्टार्ट हो रही है, इसकी भी जानकारी मैंने दे दी है। बात बाकी दोस्तों आपके फिजिकल कौन से डेट से स्टार्ट होंगे उसकी जानकारी दे दी है। अगर और कुछ भी आपका डाउट हो इस भर्ती को लेके तो भैया कमेंट सेक्शन खुला हुआ है और भाई आपके साथ है, फिर फिक्र ही क्या बात है, आपका सौरभ भाई है ना, तो टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। सारी जानकारी मैं आपको ऐसे ही प्रोवाइड कराते रहूंगा। आप बस Sourav Mishra inform रिजल्ट से जुड़े रहिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाते रहता हूं। जितने बच्चे CRPF Tradesman की तैयारी कर रहे हैं, मैं बस एक ही चीज कहना चाहता हूं, अगर आप यहां तक पहुंचे हो तो अपने दम पे पहुंचे हो, अपनी बदौलत पहुंचे हो, किसी के दया धर्म से नहीं पहुंचे हो। तो इसीलिए आपकी बार आपको मेहनत करनी है और सिलेक्शन लेना है। देखिए मैं आपको साफ साफ लफ्जों में बता रहा हूँ, पीटी, पीएसटी, इसके बाद आपके Trade Test, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल वगैरह एक ही साथ कराने का पूरा पूरा प्लान है सीआरपीएफ का। अगर ये प्लान सक्सेसफुल होता है तो मेरे दोस्त आपको एक ही साथ सारा प्रेशर हैंडल करना पड़ेगा, मतलब पीटी पीएसटी, पीटी पीएसटी आपको एक ही साथ कंडक्ट करा दिया जाएगा और इसी के साथ दोस्तों आपके Trade Test भी कंप्लीट कराए जाएंगे। Trade Test में बता दूं पचास नंबर एक क्वेश्चन आएंगे, आपको मिनिमम बीस से लेकर पच्चीस नंबर तक रखना है, नहीं तो भैया Trade Test आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए आपको नंबर रखना पड़ेगा, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। Trade Test की तैयारी में लग जाओ, आपने किसी भी ट्रेड में अप्लाई किया हो, ठीक है ना, आप चाहे gardener, painter, carpenter, cobbler, tailor, washerman, जिसमें फॉर्म अप्लाई किया है, आप Trade Test की तैयारी में लग जाओ, फिजिकल आप आराम से क्वालिफाई कर सकते हो, मेरे को पूरा पूरा यकीन है। लेकिन दोस्तों अगर आपने Trade Test की तैयारी नहीं की तो बाद में आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। और आपका पूरा पूरा दोस्तों फिजिकल कंडक्ट कराने का प्लान में है, जून के सेकंड वीक से आपका फिजिकल स्टार्ट होने हैं। सीआरपीएफ पूरे जो जोर शोर से इस भर्ती को कंप्लीट कराने में, तो आपकी बार सारा चीज एक ही साथ होने वाला है, तो तैयार हो जाओ। पहले अपने डॉक्यूमेंट भी रेडी कर लेना और ट्रेड की तैयारी कर लेना, फिजिकल की तैयारी करके रखना। और आपके एडमिट कार्ड जून पंद्रह तारीख तक रिलीज कर दिए जाएंगे और आपके जो फिजिकल जून बीस तारीख से स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। और मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। और भी अगर कुछ डाउट रह गया हो तो मेरे भाई कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आपका भाई आपके साथ है, फिर फिक्र की क्या बात है, तो कमेंट कर देना फटाफट। और मेहनत करना, यहां तक पहुंचे हो तो भैया नौकरी भी होगी, बदन पे वर्दी भी चढ़ेगी, बस आप होप मत हारना और ऐसे ही दोस्तों लगन से तैयारी करना, सिलेक्शन आज नहीं तो कल जरूर होगा। तो जय हिंद, जय भारत। और बस ज्यादा से ज्यादा इतना ही कहना चाहूंगा, कष्ट पड़े कठिनाई आए पीछे पांव मत रखना, कांटों में गुलाब खिलते हैं कांटों से क्या डरना, समक्ष पर्वत हो सागर हो साहस कभी ना खोना, जितना तपता है उतना ही एक चमकता सोना, हार जो कभी नहीं मानता जीत उसी की होती। तो अपने जिंदगी में कभी किसी भी चीज से हार मत मानना, जीत आपकी होगी, आपके भाई को आपके ऊपर पूरा पूरा विश्वास है। जय हिंद, जय भारत।